Hello, pregnancy life and you में आपका हार्दिक स्वागत है। गर्भावस्था महिलाओं के लिए एक महत्वपूर्ण समय होता है और खुद की देखभाल करना बेहद जरूरी होता है। हालांकि कई गर्भवती महिलाएं सौर ग्रहण जैसी प्राकृतिक घटनाओं के संभावित प्रभावों से अनजान हैं। 20 April 2023 का सूर्य ग्रहण एक महत्वपूर्ण घटना है जिससे सभी गर्भवती महिलाओं को अवगत होना चाहिए। हम 20 April 2023 के सूर्य ग्रहण के समय, स्थान और सावधानियों के बारे में चर्चा करेंगे। समय और स्थान। 20 April 2023 का सूर्य ग्रहण उस वर्ष होने वाले दो सूर्य ग्रहणों में से पहला है। ये बैसाख की अमावस्या के दिन होगा, जो अप्रैल में है। ग्रहण भारतीय समयानुसार सुबह सात दशमलव शून्य चार बजे से शुरू होकर दोपहर बारह दशमलव शून्य शून्य बजे तक रहेगा। हालांकि ये भारत में दिखाई नहीं देगा और इसलिए सूतक मान्य नहीं होगा। ग्रहण दक्षिण पूर्व ऑस्ट्रेलिया, एशिया, प्रशांत महासागर, अंतर्राष्ट्रीय महासागर और हिंद महासागर में दिखाई देगा। हालांकि यह सूर्य ग्रहण भारत में दिखाई नहीं देगा। ये कंबोडिया, चीन, America, Micronesia, Malaysia, Fiji, Japan, Samoa, Solomon, Brunei, Singapore, Thailand, Antarctica, Australia, New Zealand, Vietnam, Taiwan, Papua New Guinea, Indonesia, Philippines, दक्षिण हिंद महासागर और दक्षिण प्रशांत महासागर पर ही दिखाई देगा। गर्भावस्था पर सूर्य ग्रहण का प्रभाव। ऐसा माना जाता है कि सूर्य ग्रहण का गर्भवती महिलाओं और उनके अजन्मे बच्चों पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है, इसलिए इस दौरान खुद का ख्याल रखना बेहद जरूरी है। नवजात शिशुओं और ग्रहण के समय पैदा हुए बच्चों में जटिलताएं देखी गई हैं। हालांकि इसके पीछे वैज्ञानिक या ज्योतिषीय तर्क हो सकते हैं, लेकिन मां और बच्चे की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए सावधानी बरतना सबसे अच्छा है। सूर्य ग्रहण के दौरान सावधानियां। हालांकि भारत में ग्रहण दिखाई नहीं देगा, लेकिन सूर्य ग्रहण के दौरान कुछ सावधानियां बरतना जरूरी है। इनमें चाकू के काम से बचना या नुकीली चीजों का इस्तेमाल करना, खाने या पीने से परहेज करना और घर के अंदर धार्मिक गतिविधियों को करना शामिल है। मंत्रों का जाप करने, भगवान की पूजा करने की भी सलाह दी जाती है, लेकिन मंदिर में ऐसा करने से बचें और इस दौरान आशीर्वाद लें। मंदिर बंद रहेगा। यदि आपको कुछ खाना या पीना ही है तो ग्रहण से पहले अपने खाने या पीने में तुलसी के पत्ते जोड़ने की सलाह दी जाती है। घर के अंदर रहें और जब जब ग्रहण शुरू हो तो घर से बाहर न निकलें। garbhavastha me ग्रहण के दौरान महिलाओं को जगे रहना चाहिए और मंत्रों का जाप करना चाहिए। जैसे जैसे ग्रहण खत्म होने लगता है, गर्भवती महिलाओं को नहाना चाहिए ताकि सूर्य ग्रहण के नकारात्मक प्रभावों से बचा जा सके। निष्कर्ष। 20 April 2023 का सूर्य ग्रहण एक महत्वपूर्ण घटना है जिससे सभी गर्भवती महिलाओं को अवगत होना चाहिए। जबकि भारत में ग्रहण दिखाई नहीं देगा, फिर भी इस दौरान कुछ सावधानियां बरतना जरूरी है। ऐसा करके आप अपनी और अपने होने वाले बच्चे की सुरक्षा सुनिश्चित कर सकते हैं। अपना ख्याल रखना याद रखें और अपनी गर्भावस्था के दौरान आने वाली किसी भी प्राकृतिक घटना के बारे में सूचित रहें।
अगर आपको जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना न भूलें। ऐसी प्रेगनेंसी से संबंधित वीडियोस के लिए हमें सब्सक्राइब और फॉलो करें। आप हमसे यूट्यूब और फेसबुक दोनों जगह जुड़ सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।